मैं गीता पर हाथ रख कर कसम खाता हूँ, जो भी कहूँगा सच कहूँगा सच के अलावा कुछ नहीं कहूँगा जश्राफ शही स्मारफ पर जो भी कुछ हुआ, मेरी आँखों के सामने हुआ मुझे इस बात का ताज्यूब है और अफसोस भी है कि ब्रिगेडियर सुर्यादेव सिंग जैसे ही जिम्मेदार और सुल्जे हुए अफसर ने ऐसा कदम क्यों उठा है जिससे निर्दोष लुक मारे गए इस हथाकान के जिम्मेदार ब्रिगेडियर सुर्यादेव सिंग ही है प्रिगेडर सुरीदेफ सिंग आजालत ने आपके खिलाफ सारे बेयाना सुने आप अपनी सफाई में कुछ कहना चाहेंगे या आपका कोई वकील है हम अपनी डिफेंस खुट करेंगे सिर्फ आपकी इजाज़त चाहिए इजाज़त है आप गीता पर हाथ रखकर कसम खाईए जो भी कहेंगे सच कहेंगे सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे जज़ सहब क्या अदालत को यकीन है कि गीता और कुरान या बाइबल जैसे पुवित्र गरंतों पर हाथ रखकर जो गवाएं दी जाती है वो सच होती है अगर इन खस्मों के बावजूद भी गवाएं सच नहीं बोलता तो फिर अदालत में इन पुवित्र गरंतों का अपमान किसलिए जज़ सहब अगर फैसला ऐसे सबूत और गवाएं की बिना पर ही होता है जो पैसे से खरीदे जा सकते हैं तो बंद करवा दीजिए ऐसे रस्म और आवाज जो के जूटे है ये मुकद्स गरंत हमारे धर्म और इमान का ताज है हमारी जिन्दगी की बुन्याद है हम ये खसम खाएं भी तो कैसे खाएं ये अदालत आपकी दलीलों की खदर करती है बरिगेडर साब लेकिन ये अदालत की बरसों परानी रस्म है जो मैं नहीं बदल सकता है तो फिर हम भी अपने जमीर के खिलाफ नहीं जा सकते चाहे वो अदालत हो या जंग का मैदान आप अपना फैसला सुना कर अदालत की रस्म को पूरा कीजिए तमाम सुबूत और गवाहों के बेयानात को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत इस नतीजे पर पहुंचिए कि शहीद इस मारक पर बेगुनाओं पर पुलिस ने गोली बरिगेडिया सुरे देव सिंग के कहने पर चलाई इसलिए ये अदालत बरिगेडिया सुरे ये कि अच्छ कि अच्छ कि है कि अच्छ कि अच्छ कि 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 हमारी मेटिंग का बंदबस्त हो गया यस सर्थ सुर्य देव सींको आप जेल के तैकाने में मिल सकते हैं कि अच्छ का मामला है इसलिए हमारे साथ हमारे सेक्रेटरी के अलावा और कोई नहीं जाएगा प्राइट सब्सक्राइब कि अच्छ कि आप इधर देखने की तकली मत उठाए मंत्री साहब हम देख भी चुके हैं और सुन भी चुके हैं यहां दीवारे तो हैं लेकिन के कान नहीं आपका वागले से अलग हो जाना वागले का भरी अदालत में आपके खिलाफ पयान देना आपका किरफतार होना भाई यह सब मेरी समझ में पूरी तरह से नहीं आया इसलिए तो आपको हमने याद किया है और जब कभी शुरूरी समया जाता है तो इंस्पेक्टर वागले इसी तरह भेज बदल कर हम से मिलने यहाते रहते सर, ब्रिगेडियर साफ का हमसे अलग होना जेल में आ जाना इससे दुश्मन हमें कमजोर समझकर लाफरवा हो जाएंगे और उनकी इसी लाफरवाई का फाइदा उठा कर हम उनकी जड़े आसानी से काड़ सकते हैं हम जिन जड़ायम की तराश में हैं उसकी कुछ जड़ें इस जेल की चार दिवारी में भी पैरस्त हैं उन्हें ढूंड कर निकाल कर हमें खोदना होगा और मंतरी सहाथ आप से खाथ बात ये कहना थी कि हमारी गारहाजरी में इंस्पेक्टर वागले आप से आउट लाइन पर बात्चित किया करेंगे चियार्स नया साल बहुत बहुत मुबारक हो प्रलयनात नया साल तुमें मुबारक और सुर्यदेव सिंग का जेल जाना मुझे मुबारक रarthा बीटिया करी नजर नहीं आ रही नजर तो तुम्हारा बेटा रसिक नात भी नहीं आ रहा अरे भई इन नौजवान लोगों का हम बुढूं से क्या मतलब बना रहे होंगे कहीं नया साल अपने जवान दोस्तों के साथ प्लीज रसिक ऐसा मत करो न अगर ऐसा नहीं करूंगा तो ने साल का सेलिबरेशन अदूरा रह जाएगा मेरी चान रसिक तुम जानते हो मैं तुम्हारे बच्ची की मां बने वाली हूं मां यारी प्रेगनेंट अनीता तुम हां मैं कह दो इसे भी प्रेगनेंसी में परिशानी क्या है करवालो अबोशन शादी बाद में कर लेंगे अभी तो हम बच्चे हैं क्यूं यही कहा था न तुमने मुझसे और न जाने किस किस से कहा होगा अनीता अनीता कब तक तुम मुझे यूई ब्लैक्मेल करती रहोगी राधा राधा यह सब तुम से छूट बोल रही है यह मुझे बद नाम करना चाहती है इसकी बातों में मताना तूं मैं भी तुम्हारी तरह इसकी भोली भाली बातों में आकर इसके बच्ची की मां बनने यह तुमने क्या किया रसीग तुमने इसन टाला तो और क्या करता बाजार्व औरती जबर्दिस 007 डेक्ले पढ रही ती आज मैंने तुमारी 자ई शभ्त देख लिição एक अगर ये एक बाजार्व कुत्ते हो जो जगा जगा मुह मारते फिरते हो मैं आज तुम्हारा भांडा फोड कर होंगी मैं अभी पुलीस को फोन करती हूँ ज्यादा समझदा बनी कोईश्की तो तेरा भी यही अशा करदूगा समझें तुम्हार यही अभी ज्यादा हुटप हाँ उस्दूप हाँ पुलिस को बता है की पुलिस को बता है की सुखें तुआ है कि ना रहें पास नप्जागी पसणी इसमें ही निया तुपी का मजा ही नहीं आता है अरे किया हुआ अभे सामने देख लड़की की लाश अरे नहीं यार ये भी हमारी तरह नशे और मस्ती में चूर लगती है चलो उसे और पिलाते हैं अपना मी नया साल सुधर जाए अभे नया साल सुधारने के बच्चे अगर लफड़े में फस गए ना तो जिन्दे की बिग को चलो, देखते हैं अरे यह तो फिर से ब्योश हो गई लगता है किसीने इसे बहुत मारा है चलो इससे अस्पताल ले चलते हैं डॉक्टर साब यास क्या बात है डॉक्टर साब यह लड़की बहुत सीरियस है आप बचा लेजी फ्लीज लड़की का यह लड़की कौन है यह हम नहीं जानते तुम नहीं जानते तो इसे लेकर क्यूं आए हो कांसल आए हो बीच से यह हमें बीच पर बेहोशी की हालत में मिली थी बेहोशी की हालत में इसकी हलत तुम लोगों ने इसके साथ 31 नाइट मना के तो नहीं किया ना हम लोगों ने ये क्या कह रहें डॉक्टर साहब नहीं नहीं हम लोगों ने ऐसा कुछ नहीं किया देखा तुम लोगों ने मैं तुम लोगों पहले ही कह रहा था अगर नहीं यार सुप्रादू दरता यह वाक्त इधर उदर की बातों का नहीं है हम पर भरोसा कीजिए और जल्दी से इलाज कीजिए बातों से समझदार मालूम होते और मुझसे शराब की बद्बू भी आ रही है लेकिन भाई मेरे यह मामला तो पुलिस का है पुलिस क्यों डॉक्तर साब चौकि इस तरह के केसिस पुलिस में दर्च करवाए जाते हैं मैं इस्पेक्टर को अभी बलाता हूं इस्पेक्टर नीशे बैठा है जो कि आप लोग बैठी है इस्पेक्टर कहां गये वो लोग कि आदे का कि अरव कि अधार ने यहां यह उस लड़की की मेडिकल रिपॉर्ड हम रेप के से नौ सर लड़की के पेट में दो मेने का बच्चा है रड़की को होश आया नो सर पिसका कुछ अता पता अब तो उसके होश में आने के बाद ही पता लगेगा कि वो कौन है और उसके पेट में बच्चा किसका है अगल अगल से में अगल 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 से में अगल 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 कमिने ने आज मेरी इज़त मिट्टी में मिला दिये मैं इसे जान से माख रहे हैं किया किया इसने ये बाद तो मुझे से पुछो तो अच्छा होगा अच्छा रुख जाओ शांती करो कि बेटे रसिक के लोटो बताओ क्या बात है कि अगे अंकल अंकल मैं हाँ बोलो डरो मत अंकल मैं यड़की से मुहबबत करते हो यहीं ना हाँ तुम भी कमाल करते हो प्रलेनाथ पेटे की मुहबबत परदाश नहीं कर पाए उसे मारने पर तो लाए अरे मुहबबत करना तो आज कलके नौजवानों का फैशन है बात यह सच तो यह है कि इसकी मुहबबत की चकर में वह लड़की इसके बच्चे की मा बनने वह तो इसमें कौन सी नहीं बात है करवादो शादी और अगर लड़की अपने बराबर की नहीं है तो करवादो एबोर्शन मगर जीवानल बात यह है यार ऐसे मामले में बात-बात तुम तो खामखा उस लड़की के लिए अपने बेटे की जान के पीछे पड़े हो तर असल बात ये है जीवनलाल की वो लड़की तुम्हारी बेटी राधा है सारी चीज़े दर्स कर ली जी सब और हाँ इस डेड बॉड़ी को जल से लफ पोस्ट अलम सावी अपर्स मिला है संचे आर जान मेरा पर्स बीच पर यास्पताल में गिरा है अगर वो पुलिस को मिल गया तो कहीं हम फस्का जाए नहीं यार अरे जब हम लोगोंने कुछ बुरा किया ही नहीं है तो हम फस्कू जाएंगे अरे मैंने पहले ही कहा था कि इस चक्कर में बद पड़ो उल्टे भजाएंगे लेकिन मेरी सुने किस ने थी पेड़े से पुछ लीजे